कि जब ये विद्वानों के पार्टी है भाजपा, तो यहाँ पर बिना पढ़े लिखे लोगों को क्यों इसमें लाया जा रहा है और क्यों मतलब कि इनकी सरकार के बदनामी होती है, चाहे कोई बयान देने में, चाहे सदन में बोलने में, बोलना कुछ और बोल देते हैं कुछ। आप लोग
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ धीरज सिंह। करीब तीन महीने के बाद मंत्रिमंडल का विस्तार हो गया, लेकिन जिन मंत्रियों का नाम मंत्रिमंडल विस्तार में शामिल है उनको लेकर भी सवाल उठाया जा रहा है। हमारे साथ बात करने के लिए आरजेडी एमएलए डॉक्टर अनिल सहनी जी हैं। सर, मंत्रिमंडल का विस्तार तो हो गया, लेकिन कहा जा रहा है कि जिस जिस सुशासन की सरकार की लगातार नीतीश कुमार दावा करते हैं उनके प्रतिकूल ये मंत्रिमंडल का विस्तार हुआ, क्योंकि कई मंत्रियों के खिलाफ आपराधिक मामले भी दर्ज हैं।
देखिए, जिस प्रकार से तीन महीना के जदोजहद के बाद यह मंत्रिमंडल का विस्तार किया गया और आप लोगों के माध्यम से और bihar के जनता के माध्यम से जो हम लोगों को अब तक पता चला है, उसमें कई आपराधिक किस्म के लोग इसमें शामिल हुए हैं। और इससे पहले भी इनका जो पहला मंत्रिमंडल का गठन हुआ था, उसमें जिस प्रकार से मेवालाल चौधरी जी को इन्होंने मंत्री बनाने के काम किया, जिन पर गंभीर आरोप थे, उस गंभीर आरोप के कारण हमारे नेता प्रतिपक्ष मानवर Tejashwi Yadav जी ने इसे बहुत ही सीरियसली रूप से और गंभीर रूप से इस बात को उठाने के काम किए, जिस कारण से दो या तीन दिन के बाद उनको मंत्रिमंडल से इस्तीफा देना पड़ गया था। अभी हम लोग इसका अध्ययन कर रहे हैं और हमारे नेता मानवर Tejashwi Yadav जी भी इस पर अध्ययन कर रहे हैं कि अगर किसी पर गंभीर आरोप है जो सामने छनकर आप लोगों की तरफ से बात आ रही है, मीडिया में आ रहा है, तो ऐसे मंत्री को मंत्रिमंडल में बने नहीं रहना चाहिए।
एक बीएसपी के जमा खान मंत्री बने हैं, जो पहले बीएसपी में थे, अब उसके बाद में जीत के बाद वो जदयू में शामिल हो गए। कहा जा रहा है उन पर भी आपराधिक मामले और गंभीर आपराधिक मामले हैं, तो इस मामले इस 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 स्तर के बाद क्या मंत्रिमंडल में उनका शामिल रहना सही रहेगा?
देखिए, जमा खां हो चाहे कोई भी हो, अगर सुशासन की सरकार की बात करते हैं आदरणीय नीतीश कुमार जी, अगर उन पर गंभीर मामला बनता है तो खुद नीतीश कुमार जी को सोचना चाहिए था कि हम मंत्रिमंडल में ऐसे लोगों को क्यों शामिल कर रहे हैं, सिर्फ अपना एगो एमएलए का संख्या बल बढ़ाने के लिए और चेहरा दिखाने के लिए कि हमको बयालीस को था तब तैंतालीस को चौवालीस को हो गया, इस सब करने के लिए ही उनको मंत्रिमंडल में बनाना था। इस पर सुशासन पर प्रश्न उठेगा ही। और इनके जो कहते हैं कि कथनी और करनी में जो अंतर होता है वो यहीं पर पता चलता है कि किस प्रकार से वो अपने आप को कहते हैं कि हम सुशासन का राज चला रहे हैं, हमारे मंत्रिमंडल में कोई मतलब कि गंभीर आरोपी व्यक्ति नहीं है। तो आज आप लोगों के माध्यम से हमको पता चल रहा है, हम लोगों ने अभी उनका जो है सब मंत्री में जो शामिल हुए हैं उन लोगों का हम लोग नहीं, मगर किसे हुआ जो आप लोग तो कोई गलत नहीं बोल बोलिएगा, क्योंकि आप लोग चौथा स्तंभ है और सही बात को आप जनता के बीच में लाते हैं। और जिस प्रकार से इन्होंने मंत्रिमंडल का विस्तार किया है और जिस प्रकार से जदोजहद के बाद जो है सो ये जो है सो तीन महीना के घमासान के बाद आज ये मंत्रिमंडल विस्तार हुआ है और हम लोगों का भी विधानसभा उन्नीस तारीख से चलने जा रहा है। अगर इसमें कोई मंत्रिमंडल में होंगे तो हमारे नेता प्रतिपक्ष मान्यवर Tejashwi Yadav जी और वो bihar के भविष्य हैं, इस पर सोचेंगे और सदन में भी इस बात को हम उठाने के काम करेंगे हम लोग।
बीजेपी के मंत्रिमंडल विस्तार कर बीजेपी में घमासान भी शुरू हो गया। बाढ़ से विधायक उनका साफ तौर पे कहना है कि इसमें सामाजिक समरसता का ख्याल नहीं रखा गया है, केवल जो है लोअर कास्ट के लोगों को बनाया गया है, अपर कास्ट के लोगों को नज़रअंदाज किया गया है।
देखिए, ऐसे ऐसे लोगों को उनके आंतरिक मामला है भाजपा का, और ये भाजपा का आंतरिक मामला है, चूँकि उनका कहना भी सही हो सकता है कि वह कुछ लोग जो लोअर लोगों को बनाया गया, तो कौन उसमें लोअर लोग है, तो चिन्हित करे कि कौन लोग लोअर हैं, कौन हायर हैं। तो यही हायर और लोअर का तो bihar में लड़ाई होता है, ऊपर नीचे का लड़ाई होता है। तो उनका क्या कहना है, तो अगर भाजपा वाला कोई विधायक बोल रहे हैं तो उनको स्पष्ट रूप से कहना चाहिए कि लोअर कौन है, उससे लोअर कौन है, और किसका शोषण हो रहा है, और किसका दमन हो रहा है, कौन चैन के ज़िंदगी जी रहा है। इनका खुलासा भाजपा को ही करना चाहिए। हम उनके आंतरिक बातों में हम इस पर टिप्पणी नहीं करते हैं।
ज्ञानेंद्र सिंह ज्ञानू जो विधायक है, उनका यह भी कहना है कि बिना पढ़े लिखे लोगों को डिप्टी सीएम बना दिया गया है, उसके बाद बीजेपी ऐसे ही लोगों को आगे बढ़ा रही है।
देखिए, पढ़े लिखे के और नहीं पढ़े लिखे के इस सवाल ज्ञानेंद्र ज्ञानू जी हो सकता है कि उनको मंत्रिमंडल में शामिल नहीं किया गया है और बहुत दिन से वो आशा में थे कि हमको मंत्रिमंडल में शामिल किया जाएगा, इसलिए वो मगर जो हमारा संविधान कहता है, जो अंबेडकर जी जिस जो संविधान को बनाए थे और जिस संविधान के अनुसार हमारा इस देश चल रहा है, उसी संविधान ने अधिकार दिया है कि जो विधायक होगा वो चाहे पढ़ा लिखा हो चाहे नहीं पढ़ा लिखा हो, चाहे वो कहो क्लास था को अंगूठा छाप, यहाँ तक अंगूठा छाप वाले भी लोग इस bihar में ही नहीं पूरे देश में मंत्रिमंडल का शोभा बढ़ाने का काम किए हैं। तो वो उनका आंतरिक मामला है। और ज्ञानेंद्र सिंह ज्ञानू बहुत विद्वान व्यक्ति हैं और जो बात कहीं से अगर उठाए हैं तो उनको जनता के बीच में और जो है सो पार्टी के बीच में इस बात को रखना चाहिए था कि जब ये विद्वानों के पार्टी है भाजपा, तो यहाँ पर बिना पढ़े लिखे लोगों को क्यों इसमें लाया जा रहा है और क्यों मतलब कि इनकी सरकार के बदनामी होती है, चाहे कोई बयान देने में, चाहे सदन में बोलने में, बोलना कुछ और बोल देते हैं कुछ, आप लोगों को भी मालूम होगा, हम नाम नहीं बोलना चाहते हैं। तो ये इनको पार्टी के पटल पर रखना चाहिए था ज्ञानेंद्र सिंह ज्ञानू जी को कि वो जो है सो बतावे कि मतलब कि ये जब विद्वानों की पार्टी है भाजपा, तो यहाँ पर अज्ञानी का क्या काम है।
आखिरी सवाल है सर, लगातार दावा किया जाता है आरजेडी की ओर से भी कि खरमास के बाद टूट होगी, अब मंत्रिमंडल का विस्तार भी हो गया, उसके बाद भी कहा जा रहा है कि कभी भी वक्त जदयू और एनडीए में टूट हो सकती है।
देखिए, हम नहीं कहते हैं ना हमारे पार्टी कहती है, जो उनका भाषा है, जैसे कि ज्ञानेंद्र सिंह ज्ञानू जी के भाषा के बारे में आपने बोला, तो वो, वो जो बोले और, और, और विधायक लोग जो बोल रहे हैं, जो मंत्री नहीं बने हैं, वो लोग बोल रहे हैं। हम लोग उनके आंतरिक मामले में, चाहे हम लोगों को कोई नहीं, आप पाँच साल के लिए आप सरकार बने, पाँच साल चलाइए, हम लोग तो चाहते हैं कि पाँच साल चलाइए, और हमारे नेता प्रतिपक्ष हम लोगों को आदेश दिए हुए हैं, हम लोगों को निर्देश दिए हुए हैं, हम लोगों को गाइडलाइन दिए हुए हैं कि आप लोग चुनाव के लिए भी तैयार रहिए। हम कोई सरकार बनाने के लिए नहीं, हम चुनाव के लिए, मध्यावधि चुनाव के लिए हम लोग भी तैयार हैं और तैयारी कर रहे हैं। और जो आने वाले समय में अगर मध्यावधि चुनाव होगा तो दो तिहाई बहुमत से हमारे नेता जो है सो Tejashwi Yadav Bihar के मुख्यमंत्री बनेंगे। अगर इस बार बेईमानी नहीं हुआ होता, जो जनमत था, लोगों का जो जिस जिस प्रकार से रुझान था, लोगों को जिस प्रकार से भीड़ जुट रहा था, अगर उसमें सत्रह वोट से लेकर और सतासी वोट तक पंद्रह सीट को हराया गया और एक सौ से दो सौ वोट के बीच में सैंतीस सीट हराया गया, तो ये सारा काउंट जनता देख रही है और जनता में जनता में गुस्सा है, जनता में गुस्सा है, हिम्मत है तो आज चुनाव करके देख ले।
तो ये थे हमारे साथ अनिल सहनी जी, जिनका साफ तौर पे कहना है कि जिस प्रकार से मेवालाल चौधरी जी के खिलाफ अभियान चलाकर विपक्ष उनके खिलाफ बुलंद से आवाज़ उठाई थी, उसी प्रकार जिसके खिलाफ आपराधिक मामले हैं उनके खिलाफ भी आवाज़ उठाएगी। फिलहाल इस वीडियो पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। अब तक हमारे News4Nation चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए, चैनल सब्सक्राइब कर लो। इस वीडियो को Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें और फॉलो करें। शुक्रिया।